वो इंसान जिसमें अपने अंदर भक्ति की आग को बढ़ने दिया है. आप यहां धर्ति के एक टुकड़े के रूप में नहीं रहेंगे. आप यहां शिव के एक अंज या हिस्से के रूप में रहेंगे. शिवांग का अर्थ है एक अंग बन जाना शिव के शरीर का एक अंग आप वैसे भी शिव का अंग हैं मगर आप उस जागरुकता के बिना जी रही है इसलिए एक पूरी प्रक्रिया बनाई गई है जो करीब 42 दिन की है ताकि आप उस अनुभव को पाने के लिए इस पूरी प्रक्रिया से गुजरें अपने जीवन में इसे स्थापित करें कि आप वाकई शिव के एक अंग हैं अगर हम जीवन के इस आयाम से जुड़ जाते हैं तो सेहत, खोशाली, समरिध्धी ये चीज़ें अपने आप होनी चाहिए सबसे बढ़कर आनंद पूर्वक जीना एक कुद्रती प्रक्रिया है शिवांगा प्रक्रिया ने मुझे पूरी तरह बदल दिया है इससे मेरी भीतरी सक्ती बहार आ गई है आपको शिवनमस का नाम की एक चीज़ करनी होती है वो करने के बाद शरीर में कुछ बदल रहा है मन में कुछ इसपश्ट हो रहा है भावनाओं में कुछ स्थिर हो रहा है और उर्जा के स्थर पर भी कुछ बदल रहा है ये सब हर दिन शिवनमस कार से हो रहा है मुझे पता नहीं था कि मैं ये कर सकता हूँ कि मैं सात्वे परवत तक चड़ सकता हूँ ये एक अद्बो दन्भव था आसू बहने लगे ये बहुत ही जबरदस्थ था हमें एक ऐसी साधना भेट करने के लिए सद्गुरु को धन्यवाद जब आप अपने भीतर ऐसी तीवरिता से जलना सीख लेते हैं जो किसी भौतिक चीज से पैदा नहीं हो सकती तब उस व्यक्ति को भौतिकता नहीं थाम सकती वो व्यक्ति निश्चत रूप से परम मुक्ति के लिए सही दिशा में आगे बढ़ रहा है ये मेरी कामना और मेरा आशिरवात है कि आप हमेशा एक तीवर जीवन हो एक संपून जीवन शिवांग का मतलब यही है कि आप जीवन के एक तीवर अंश है मार मोम के लिए से अंश है खिर फिर दो तीवर ठाश है कि अर्थर को कि एक बढ़ परम मेरा कामना आप है अंश है कि एक सिर्थरे एक चामना तीवर तीवर कि एक संपून और मेरा कामना तीवर। झाल झाल